तो आप सब कहार दिख स्वागत है आप की युटूब चनल में ग्रेंटीव सब्वाइज चनल में प्रेंट्स आजके इस वीडियो में एक ऐसी स्टॉक के बारे में चर्चा करूंगा एक ऐसी स्टॉक जो बहुत ही छोटे स्टॉक से जो कपी बड़े स्टॉक कुआ करता था उसी स्टॉक की टेक्निकल आउट्लूप देखेंगे अगर टेक्निकल आउट्लूप बोले तो स्टॉक अभी उगरान भड़ने को तयार है कहना का मतलब एक सो साट रुपी का स्टॉक्स 27 रुपी का लोग बनाने के बाद अभी 60-61 रुपीज चल रहा है तो वो स्टॉक और कितना ओपर जा सकते हैं क्या वो अपनी उगरान भड़ेगा आगे तो उस बारे में चर्चा करेंगे टेक्निकल आउट्लूप देखेंगे क्या भी पर स्टॉक ऑप्शन कॉल फी मिलेंगे प्रीमियम कॉल अपनी पेट लाइन को जो कल पोवड करता हो सेम कॉल अगर एक उन उपन करना है तो मुझे वार्चाप कर सकते हैं या फिर कॉल कर सकते हैं और अगर आप लोग एनी सिग्मन के टीप से लेना चाहते हैं तो मुझे कॉं पूरा नाम है तलवलकर्स क्या है फ्रेंस तलवलकर्स अगर हम इसका पूरा नाम देखें तो तलवलकर्स बेटर वेल्यू फिट्नेस लिमिटेट आप लोग देख सकते हैं तलवलकर बेटर वेल्यू फिट्नेस लिमिटेट अभी स्टॉक देखिए सबसे पहले उसका बेस fundamental हम लोग देखें तो 52 week high क्या है 163.80 वो भी तीन अपरिल 2018 को 2018 की एपरिल मेहनी को 163.80 का high बनाया था और 52 week लो क्या है अगस्त मेहने में 52 week लो बनाया था 27.70 पेसे यानि 2018 की ओगस्त मेन की एक तारिक 27.70 पेसे का लो बनाया और 27.70 पेसे का लो बनाने के बाद stock का जो अभी condition है जो price है 60.30 यानि 60 रूपे से ज़्यादा अभी price चल रहा है stock में अगर हम देखें तो अच्छी खासे trade volume होता है उसमें यानि delivery trade quantity देखें आपन 34 person से ज़्यादा delivery quantity trade ओके आठ लाक्स से जदा लिया रवल 9 लाक्स का trade होता है एक दिन में छोटे stock से बहुत ही कम लोग जानते है stock के बाएर है बहुत ही कम लोग सुनते है के नाम ठीक है ना तो अभी देखिए 163.1 यानि 164 रुपे का हाइप बनाने के बाद अगस्त मेहने में 2008 की ट्वांटी रुपी स्लोग बनाने के बाद और आभी 60 रुपी चल रहा है तो stock काफी उपर है और उपर कितना जा सकता है अगस्त चलिए नसे पर देखते हैं जाट पर अगर अगर हम देखिए तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं में रीकर करके रख़या लटी चार्ट में आप लो देख सकते हैं और आपर आप लोग देख सकते हैं रेंज मौंड में था रेंज मौंड में ट्रेट कर रहा था स्टॉक एकी रेंज में यानि कुछ तक दप्त 10 पैंट और 15 पैंट की बीचे ट्रीड कर रहा था आचानक से stock में क्या हुआ आचानक से stock में एक uptrend rally आई एक uptrend rally हमने क्या देखा एकी range में trade करते हुए narrow range में trade करते हुए 200 days है जो आप लोग को red color का एक line देख रहा है 200 days 11 है day chart है ये 200 days को positive breakout किया और 200 days को जिस दिन positive breakout किया इसके उपर जिस दिन sustenance क्या यह कंडल आपको दिखाए देगा यह bullish candle big bullish candle जब इस डेइट को इस कंडल ने इसको पर सस्टेंस के ट्रोंड इसको पर उसके बाद देखें सीधा stock उपर की तरह और अभी 60.30 यानने 60 रों पर 30 पैसे पर चल रहा है दूसरी तरह अगर हम देखें तो stock अभी resistance level के उपर है तो resistance अभी support का काम कर रहा है ठीक है ना यहाँ पर देखें डे resistance level के उपर है अभी नेरोरेंस में trade करते हुए 200 days को breakout किया एक जवर्दस्ट उचाल और अभी resistance level के उपर sustance किया और resistance level अभी support का काम कर रहा है दूसरी तरह अगर हम देखें तो जवर्दस्ट तेजी दिखने को मिल रहा है मेस्ट में क्योंकि में क्योंकि में सिप्रेंड को breakout के और दोने ज़िरो लान के उपर यह देखें उपर की तरह है दूसरी तरह अगर हम आरे सथी को देखें तो आरे सब देखिए 84 में है यानि ऑवरबॉट जिसको बहुत यानि हाई ऑवरबॉट कहते हैं 70 overboard होता है तो यह 84 है, यहां से stock को गिरना चाहिए, गिरना चाहिए कि नहीं, गिरना चाहिए, क्योंकि overboard में हैं, और यह कोई 15-minute chart नहीं है, 1-day chart है, 1-day chart में 84, तो stock में थोरा बहुत तो correction होना जरूरी है, correction तो आना चाहिए, अगर हम इसी time उसमें pine position मनाते हैं, तो सायद हम हमें नुकसान हो चकता है, लेकिन अगर हम थोरा सा correction के लिए wait करें, तो हमें अच्छी profit मिल सकता है, आप जाके, क्योंकि stock अभी भी अपना position बना के रखके हैं, uptrend में, क्योंकि यहां पर देखिए, मैं दिखाऊंगा आप लोगों, देखिए, यह तारिक क्या है, 2-4-2019, एक, दो, तीन, तीन दिन लगा तर, तीन दिन, uptrend में हैं, अभी फिलहाल, तीनों bullish candle है, और RSI जो है, 80, 82, 84, 83, ऐसे करके चल रहा है, यानि एक ही range में चल रहा है, तो कह और उपर जाओ, या भी और उपर जाने के लिए मैं तयार हूँ, अभी buying का pressure कितना होगा, वो सबसे important है, ठीक है न, तो, अभी अगर हम 60.30 पेसे में buy करते हैं, मान के चलिए, मुझे 1000 quantity buy करना है, या फिर 500 quantity buy करना है, अगर मुझे 500 quantity buy करना है, तो थोड़ा से calculate open करके देख लेते हैं, एक calculation है, या पर हम देखेंगे, ठीक है, अगर मैं 500 quantity buy करता हूँ, 60 रोपे में अगर buy करता हूँ, तो मेरा 30,000 के investment होगा, लेकिन, अभी ये stock में जो है correction आ सकती, ये 55 तक गिर सकते हैं, तो पाच पॉंट निचे और गिर सकते हैं, उसक बद बैक बाउंस हो सकता ह तो अगर इसा भी तो हो सकते हैं, नहीं गिरेगा और ऊपर भागेगा, तो अगर हम अभी buy नहीं करेंगे, तो ये मौकात से चोड़ जाएंगे, तो अभी हम क्या कर सकते हैं, अगर मेरा इरादा है 500 quantity buy करने का, तो कितने investor होगा, 30,000, तो मैं 200 quantity buy करूँगा, कितना 200 quantity, 250 quantity, ये पर example दिखा रहा हूं है आप लोगो, अगर 250 quantity में buy करता हूँ, 60 रुपे में, तो मेरा investment हो जाएगा 15,000, और अगर ये 55 में आते हैं, मैं और डाल दूँगा कितना, 15,000, तो कितना होगा, मेरा 30,000 हो जाएगा, और average में जो है, कम हो जाएगा, मैं टाइसल quantity आभी क्यों buy करूंगा, कि ये उपर जा सकते हैं, निचे नहीं गिरेगा, अगर निचे नहीं गिरेगा, तो अगर उपर चलाएगा है, तो ये opportunity आपने हाथ से छोड़ जाएगे, इसलिए, तो अभी अगर 500 buy करने के रादा है मेरा, तो मैं dice buy करूंगा, और अगर उपर जाते तो profit book करू Stock अभी, चलिए एक बार देखते हैं, Stock अभी strong volume gainer से, bullish 7-day moving average cross-up of 21 BME, ठीके friends, 7-day ने 21 को breakout क्या है, bullish MACD cross-up 9-day में, यानि MACD bullish आभी और bullish cross-up 9-day में को breakout क्या है, दूसरी तरव अगराम देखें, तो strong bullish RSI cross-up 70, यानि RSI ने 70 को breakout क्या है, तो bullish RSI हो गया है, strong bullish दूसरी तरव अगराम देखें, तो bullish slow stochastic cross-up 20, यानि slow stochastic indicator जो है, वो 20 period को breakout किया, RSI ने 70 ratio को breakout किया, MACD 9-day में को breakout किया, 7-day ने 21-day में को breakout किया, strong volume gainer stocks है, तो यह कापी सारे reason है, stock को select करने का, stock में correction आ सकते हैं, obviously लाएंगे, लेकिन हम इस resistance तक wait कर सकते हैं, ओके, और इस stock में हम निवेश कर सकते हैं, और हम यह सा लग रहा है कि stock उरान भड़ने में तयार है, चलिए, वर्ण वीक का थोरा सा देख लेते हैं, अगर हम वर्ण वीक का देखें, तो देखें, MACD मेंड लेंड, सिग्न लेंड के उपर हैं, लेकिन अभी तर जिरो लेंड के नीचे, तो जिरो लेंड के जैसे break out करेगा, और भी जवर्दस वुशाल देखने को मिल सकते हैं, और RSI देखें, यह आपर 63 हैं, वन वीक में, यानि अबर वोट को अभी तक टेस्ट नहीं किया, तो और भी पर जा सकते हैं, दूसरी तरह अगर हम वन मन चार्ट में देखें, तो देखें, यह आपर क्या जवर्दस्त नतीजे मिले हैं हमें, क्या मिला, देखें, MACD वेब स्ट्राटिजी के तरह उसको ब्रेक आउट करने की कोशिश करना है, यह आप राउंड स्ट्राटिजी भी कह सकते हैं, और RSI देखें, RSI कितना है, RSI 34 है, 34 है, यानि ओवर सोल्ड में है, वन मन में ओवर सोल्ड में है, यानि बाइंग का प्रेशा है, ओके, और दूसरी तर में ओवर बाट को ब्रेक आउट किया, यानि सेलर का प्रेशार जो था, सेलर फेलिवर हो चुके हैं, बायर गेनर हो चुके हैं, तो स्टॉक में फिला हम निवेच कर सकते हैं, हमें ऐसा लग रहा है कही ना कि, कि स्टॉक काफी उपर जा सकते हैं, अभी देखें, 164 का हाई 28 का low और 60 का higher भी ठीक है friends तो 60 से 100 तक जा सकता है अगर 164 का stock 28 भी गिर सकते हैं और 28 से 60 तक आ सकते हैं तो 60 का stock 100 पे जा सकते हैं आपब भी जा सकते हैं 70 पे ससा जा सकता है यह मतलके hope कर सकते हैं यह संभव हो सकते हैं यह संभव ना है कोई अश्रियूडी नहीं है कि यह जाएगा ही जाएगा बस analysis chart हम यह कर आ है कि ऊपर जा सकते हैं और अभी जो है stock अगर आप इसमें निवेश करते हैं तो कम से कम अपनी फानेंशल एडवेजर से सलाह परवर्शन रेनिक बादी निवेश करें तो फ्रेंस आसके लिए इतना सही अगर आप लोग मेरी तुरू आस्ता टेल में कोन ओपन करना चाहते हैं तो मज़ें कॉंटक्ट कर सकते हैं अगर आप लोग मेरी तुरू आस्ता टेल में पन ओपन करते हैं तो निप्ट ओप्शन वेंग निप्ट ओप्शन स्टॉक ओप्शन कॉल 3 मिलेंगे और अगर पेट सर्विस देना चाहते हैं तो कॉंटक्ट कर सकते हैं एट्टी परसेंट अगर इसेगे साथ कॉंटक्ट करता हैं तो निप्टर सकते हैं तो आसकेल इतना साइब दिजिक रिंगे लेंगे जने में तैंक्स वाचिंग